आशू मलिक दिखने वाले हैं सामने उनके होंगे बेंगलूरू बुल्स और ये देखिए सुर्जीत और आशू मलिक की फिड़न्त होगी और जहां तक तबंग दिल्ली और बुल्स का सवाल है दोनों का बहुत ही जबर्दस प्रदर्शन रहा है वीकेल में आशू मलिक अपनी टीम को लीड करेंगे क्या आज 79 पॉइंट्स पर पहुंच सकेगा दबंग दिल्ली अगर 79 पॉइंट्स हासिल करते हैं तो जाहर है नमबर तीम पर अपनी बर्थ तकरीबन कनफर्म कर लेंगे पहली रेड और पहली रेड पर आए हुए हैं अक्षित अक्षित में पिछने कुछ मैंचेस में अच्छा प्रदर्शन किया है स्टार्टिंग सेवन में लगातार शामिल किया जाना है लिकित बुल्सकाद को भाके था कि उनके जो टॉप्मोस रेडर्स ने अब नजर रहेगी कि खाता किस तरफ से पहले खुल पाएगा क्या डिफेंस का दा को सकता है सुशील के उपर हावी हुए कि लाड़ी योगेश ने वो वेस्टोल कर टेलिका सुशील को कि बहुती जबर्दस टैकल पता था कि वेस्टोल के लिए जा सकते है किसी वेस्ट दिखा दीती बैग दिखा दीती सुशील ने पूरी तरह से योगेश को अब तक प्रभावित नहीं कर सके कंसे कंसी जन नंबर दस पे प्लेयर आफ्स में आपकी टीम पहुँच चुकी है प्लेयर आपस के सब्सक्राइब दे दिया मीटू ने और यह काफी समय था रंसिंग रणिया के लिए के वो डाइव पर जाए इपैर जो ए लबी में चले जाता है रंसिंग का इस समय पांच के डिफेंस में आशू काफी आसानी से पॉइंट ख्लेम कर रहे हैं लेकिन ऐसा हुआ नहीं पहले ही लॉबी में चले गए विकल अपनी कति पनी अंजर नहीं कर पाये थाच के लिए निकले थे और पूरी तरह से कॉंफिडेंट थे कि हो जाएगा और इसी लिए उन्होंने एक्सिलरेटर से पहर नहीं हटाया सीधे लॉबी में चले गए यहां चेका डिफेंस अक्षेव के विए क्या वेस्टोल्ड है जवाब नहीं जिस तरह से वो पैक होल्ड करते हैं अग्षेव पढ़िया प्रदर्शन करते हुए अब दो टैकल किये दोनों में काम्याब और यहां रक्षित आये हैं रेट पर डिफेंस देखिए बिल्कुल बोनस की चासर नहीं दे रहा और जैसे ही स्टेप लेते हुए स्केप रूंट पर चाना जाते थे विशाल भारदवाज में पकड़ बनाई बहुत यह अच्छा टैकल यह विशाल का चेन के साथ आयते पाला साथ जादो और विशाल भारदवाज बहतरी इंचेंट टैकल चाल में फसादिया पूरी तरह से रक्षित को और यहां पर अपने लिए पॉइंट्स कमाते हुए मटी पॉइंट जाते जाते हो दोन इसके दूसरा पॉइंट वागया वाटीव जाके वो रूहित कुमार को और तमाम कॉमेंटेटर्स की पसंद का यह एक लम्हा जो भी आपने देखा और यहां डिफेंस ने काम किया बुल्ज की सारव नंदल ने वो डाइव किया आगे आए ते मितु शर्मा रानिंग हैंड टच करने के लिए सारव नंदल के उपर मॉका बना नहीं बहतरी इन डाइव अगर आशु वलिक को रेडिंग में सपोर्ट में जाए तो सच मुछ वो पूरी टीम कंप्रीट हो जाएगी क्योंकि दिफेंस तो लगाता रचा कर रहा है आशू यहां डैशा वो गए हैसा रखता है तो पॉइंट्स कम एंडले और रिविट दैशा आउट गोने से पहले क्या उनका हाग मेट लाइन को बिलकुल नश्यत तोर पर सुपर रेड यहां दी गई है तो यही देखना होगा पॉनस तो क्लियर ली ले लिया आशू ने जूर जीद पीतू इस पूरे सीजन उन्हें मौके मिले है रिशान लेकिन इतने मौके मिलने के बाद भी उन्होंने अब तक प्रभावित नहीं किया है कोई खास असर नहीं डाल सकें और यह एक पढ़िया तच करके आए रक्षित मीतू शर्मा का दिख्र कर रहे थे शायद इतने मौके अगर और किसी रेडर को मिले होते तो अब तक वो बहतर करना होता समझ में आ रहा है मीतू के साथ प्र जिस तरह से मीतू शर्मा खेल रहे हैं बहुती श्लो है और कभी कभार पॉइंट लेकर आते हैं मुमेंटम बना के देते हैं टीम के लिए पर और निरन तरता दिखी नहीं है हमें मीतू शर्मा के रेड में तो वो लाना होगा प्लेवस में इंपक्त प्रिटेबल भी हो जा सुशील जैसे मुकाबला शुरू हुआ किक लगाई उन्होंने जाधक को बाहर किया बहुत यह अच्छा किके बाला साइब जादो टार्गेट किया उस किक से सुशील ने करना है रेड में बफुभी बता दिया है आश्रो मले के समय रेड के लिए यह सीजन कमाल का एज रेडर अज इंडिविजूल भी कमाल का यह सीजन चलता हुआ लेकिन इस बार उन्हें पकड़ लिया गया इस बार डिफेंस सही से रइनिती बना के आया जिस तरह से मीतू श करके आश्रो को रोका पर इस बार अच्छी बात यह कि सेल्फ आउट से बचे रंसिंग रंसिंग की यह जो टाइव होती वह अद्भुत होती है तर्शनीय डाइव जिसे आप कह सकते हैं और यहां पर रॉप सूपर टैकल की बजाईश है लेकिन ओल आउट का खत्रा भी है सूपर टैकल कामयाब हो जाएगा बिल्कुल कमर पर पकड़ करके जो रेस्लिंग का दाव है वो लगा दिया यहां पर लेकिन क्या सेल्फ आउट भी हो चुका है कोई सूपर टैकल सूपर टैकल सूपर टैकल है नितिन जंडेल की मगर की जकड आए और क्या जकड उन्होंने दिखाई रेस्लिंग में जो ग्रैन एम्प्लीट्यूट बोलते हैं तकरीब वही नजारा यहां पर देखने को मिला उसी मेदारी उठानी पड़ी की पॉइंट्स लाने होंगे अब दिक्कत यह है कि दवंग दिल्दी सिर्फ दो रेडर्स के साथ खेल रहे हैं पांच डिफेंडर्स के साथ खेल रहे हैं अगर इसी नीथी के साथ वह आगे बढ़े प्लेयाप्स में और सपोर्ट रेडर का कोई कॉंट्रिबूशन नहीं मिला तो यह मिश्किल होगी ल सुपर टैकल का में आप बहुत ही जबर्दस यह टैकल विशाल भारतवाज का और एक बार विशाल भारतवाज पर नजर रखें क्योंकि वह टैकल करने के लिए तयार है क्योंकि प्रदर्शन उनकी तरफ से आतावती बार बनके कड़े हुए नो नो हाइफ पूरा कर लिया इसके साथ भी विशाल भारतवाज नहीं है और एक बार फेर चप्रचा हो रही है कि क्या में विशाल भारतवाज का प्हर ऊपर उठा ऐसा लगता नहीं है बिल्कुल संजर ऐसे लगाने कि विशाल का पहर जो है वो बाहर चले गया है देखन होगा निशाल भारद्वाज भी उतनी पर्फेक्ट है तूपोइंस नबंग देले शुपर टैकल का वे आप रॉक्षूपर टैकल अब मनु आये हैं डू अडाय के लिए मनु का इस्तेमाल बीट वीच में हुआ है दो मैचेस में यह स्टार्टिंग सेवन में भी दिखाई दी है लेकिन विदाउट इंपक्ट किसी तरह का प्रभाब मी छोड़ पाए और यहीं दबंग दिल्डी की सबसे बड़ी परेशानी रोहित आयते डैश करने के लिए मनु को सब्सुदिशन बंग दिल्डी के हिस्से में आये और येक और सूपर टैकल सिचुएशन दिये लेकिन इसबार नहीं विगास आये और पॉइंट ले गए विल्कुल दबंग दिल्डी को डिफ्रेंस की तैली इस पर तक्रीवन ओल आउट के पास पहुंचा दिया सिर्थ दो प्लेज बाकी और इस बार गल्थी करवाए भी दबंग दिल्डी ने शूपर टैकल पर ही खेलाएगा प्याइच्छे तरीके से तीन सब्सक्राइए तनी सब्सक्राइए लेक अलकए आफ दोश्कुल ज़िए लौप सूपर टैकल कार विअगर की जन्से निकल नहीं पाए चार सूपर टैकल ने दबाव दिल्दी को कहना लाकर के खड़ा कर दिया विक्रान सिंगल ब्लॉप के लिए आए वेस्टोल करते हुए दिखिए हमें योगेश बैटरीन अथिष्ट कि उस तरह का प्रदर्शन नहीं हाला कि अभी विक्रांथ में यह सूपर टैकल किया लिकर अगरा अगरा ओवर ओवर और देखे तो पाला साहिब जाधव और विक्रांथ को थोड़ा सा उपर आना होगा यहां डैश आउट कर दिये गए क्या बिल्कुल डैश आउट हुए है पैर उठाने था विक्रांथ का अब डैश बहुती सटीक पानप्रती बन का और अब फिर से एक सूपर टैकल सिचुएशन के अंदर दबंग डिली पॉइंट सूपर टैकल के अंदर अच्छे कमाए है इस टीम ने आज डिफेंस अच्छा चला है वोशिश्रेगी बैक होल क अबर पिर से तैयार तैनाद और तफ़र चीता है चीता योगेश इस तरह का टैकल करते हैं वो देखने में ऐसा लगता है कि जंडल में किसी मजबूत चीते ने एक बहतरीन शिकार किया हो जबर्दस्ट क्या वेस्ट होल्ड और ये तीसरा पॉइंट अपने वेस्ट योगेश ने आज की राद बहुती भैतरीन टैकल करते हुए दिख रहे हमें बार-बार अटैक कर रहे हैं रेडर्स को और वेस्ट होल्ड के लिए जाते बैक होल्ड के लिए जाते बहुती जबर्दस्ट बढ़िया थी वो मगर की जकट जो आई अब समझना ये है कि तबंग दिली नीड है उनके पास और ये बोनस जरूर आया ये पहले आपकी आखरी रेड फिर से एक सूपर टैकल सिचुएशन है हाना कि इस समय एक रेडर भी मौझूद है उस डिफेंस की कमान सभालते हैं लेकिन युगेश पे निकाहें रखनी और ये ठाइस सोला दबंग दिली लीड कर रहे हैं लेकिन आल आउट के पिल्कुल नजदीक खड़े अब देखना यह है कि किस प्रकार से यह हाफ जाता है क्या है बैंगलोरो बुल्स शुरुआत में जो रफ्तार पकड़े के उसे अगले 20 मिनट तक जारी रखा सकती है योगेश इस समय एक डिपेंडर है और आखरी खिलाडी थे तो यहां पर पकड़े जरूर गए बैंगलोरो बुल्स के पास यह ओल आउट पॉइंट जाएंगे जीवर में धर बनाने का और पहचान बनाने का मौका के वाले की बार मिलता है कबटी के खेल में आप आल आउट होके वापस ओल इन हो जाएंगे सिंगल गए ते डैश के लिए ग्रीन कार्ड भी मिल गया है उनको शायद से वो जर्सी पुलिंग किसी हुई होगी बिल्कुल रफ टैकल करने की इचाज़त नहीं सब टैकल करने की इचाज़त है और यहां अक्षित आए हुए है को मिला कर तो रेट पॉइंट से आज अक्षित के डिफेंस ने घेर लिया योगेश ने फिर कमाल किया योगेश का एक और हम पूरा क्या गजब का रेडर मिल अगर बात करें और यह सूपर हो सकती है अशुमलिक की डूपकी लगाई चेंगे नीचे से अशुमलिक की अटूपकी अनका सूपर टेन भी पूरा करती है सशक्त करती उस पहले पायदान को जहां पर वो नंबर वन रेडर बन जाते है और अब जबंग देली मनु बस आए है समय निकाल करके वापस जाना चाहेंगे पहली चीज़ उनके पास लीड है अपने तरीके से खिलवाना चाहते है और बेंगलूरू बॉल्स डूट आए के लिए क्योंकि उनकी डूट आए आएगी तो बेंगलूरू बॉल्स के ऊपर प्रेशन पड़ेगा पोइंट टिकाल लेका आने का और जहां टिफेंस इतना अचा चल रहा है वो तो न्योटा करेगा ये रेड की जिए रेड होगी डूट आए रेड होगी डूट आए सुशिल पर जिमेदारी होगी पाच के डिफेंस में तेके विशाल भारद्वास से दबंग दिल्ली पर दबाव बढ़ना ये भी तै हो चुका है चार पॉइंट्स की उमीर है आजम खान साब गिंती कर रहा है अपनी आँखों से कितनों को दिये जाए बिल्कुल चार ये सुपर रेड सुशीन ने कमाल किया जस तरीके से उन्होंने अपने पूरे शनीर को बोड़ा और सुपर टेंग भी अपना पूरा कर दिया हाना के रिविव आ रहा है येस रेंड राउट डेटराउट ओके कि एंपर दबंग डेली चैलेंज रिडराउट और डिसीजन रिडर से फोर पॉइंट्स प्लीज रिविविव श्रकल में आने के बाद लॉबी में तच हुआ ऐसा दिखाई दे रहा है और ये जैसे ही घिरे कोई स्पेस नहीं था यहां से जंप लगाई और काम्याब हुए एथलेटिसिजम बहुत कमाल का सुशील का इस इस रेड में देखने को मिला पॉइंट्स बखू भी आएंगे उनके हिस्से में यस ओके रिव्यू अंसक्सेस्पूल रश्याप फोर पॉइंट्स बैंगलोरो बूल्स अब बैंगलोरो बूल्स वापसी कर रहे हैं दीरे दीरे सुशील ने अपना सूपर टेंप पूरा कर लिया दबंग दिल्ली पर दवाब बढ़ चुका है फासला सिर्फ साथ पॉइंट्स का है और कहां पर योगेश ने एक बार फिर अपनी टीम को लाउंट से बचाया यहीरा है हीरा और जिस तरह का डिफेंस में प्रदर्शन करत है वो लाजवाब है बुरीद बना लिया इनोंने न जाने कितने लोगों को अपनी कला से एक लोर रेडिंग में भी एक पॉइंट असिल किया बहुत ही अच्छा वो टनिंग हैंट टच पॉन प्रतिबंद को भार किया यहां पेक चुनोती होगी दो के डिफेंस में अक्ष करते हैं ऐसा लगा कि जाकर कि उनको धक्का देना चाहते थे लेकिन वो भी उन्होंने लास्ट मूमेंट पर बदल दिया पर अब योगेश पर वापस सिम्मेदारी अभी बचाया है ओल आउट बोनस कंफर्म हो जाएगा लेकिन बोनस से बचेंगे नहीं होगे शॉल आउट हो जाएगी टीम अगर वो टच नहीं करके आते हैं वो बेसिकली एक डिफेंडर है उनके लिए रणिंग हैं तर बहुत आसान कला नहीं है लेकिन इसके बावजू प्रयास करने हुए है और य किसी ने भी कलपना नहीं की थी कि पुल्स मुकाबले को जीतेंगे कई मुकातों में पीछे से वापसी की है और यहां आशू मलेक रुट करके गए अपना रेट पॉइंट कमा करके गए अब बहुत ही अच्छा यह रणिंग हैंट टच आशू मलिक का वान प्रतिबन को आउट किया उस रणिंग हैंट अच से अशू मलिक का बोट पे बने रहना बहुत ज़रूरी है जब जब आशू मलिक भार जाते हैं तो वो प्रेशर दिखता है अमें दबंग देली के टीम में और दबंग देली को यहां पोइंट मेंता हुआ सुचील की तरफ से इस बार गलती हुई आउट अपांज जाना बिना किसी टच के वो पैर जो गया वो दिखत बन गया इस रेड में पहली बार पिछले पांच सीजन में बुल्स प्ले आफ से बाहर गए हैं तो रिवाइब कर लिया है सुरजीत ने करियर को हम कह सकते हैं तुकि अगर इचले दो तीन सीजन की बात करें तो श्ट्रगल करते हुए दिखे थे सुरजीत हमें पर इस सीजन जिम्मेदारी के साथ खेल रहे हैं इस सीजन तो खतम हो गया बुल्स इसके पांद एक मैच और केलेंगे हर्याना स्टीलेस के साथ लेकिन नेक्स सीजन किस तरह की टीम उतरती है लंबे समय के बाद पहला सीजन जब प्ले आफ्स पे नहीं पहुँच सके बेंगलुरू बुल्स और इसके लिए रिशांक अग बात करें लिकास कंडूला की बात करें जिन पर जादा भरसा किया था खोचिज ने और हम सबने उन्होंने निराश किया है सीजन में और अभी आशुमली कोई दिखते सीजन में क्या बढ़िया तरीके से रेड्स और डिफेंस पे पोइंट्स निकाले हैं दबंग दिल्दी के और चार सो चमालीस रेड़ पॉइंट अगर दबंग दिल्दी ये मुकाबला आर गए तो हर्याना स्टीलस नंबर तीन पर काबि तो जाहिर है कि पट्ना पाइरेट्स के साथ वो खड़ेंगे और जाते जाते यहां पर यूगेश ने एक और काम्याब टैकल किया पहतरीम प्रदर्शन कर रहे हैं यूगेश शनीर और मन मस्दिश को कोई एक साथ काम करना चाहिए यही संदेश है दर्शक जो वहां मौजूद है और यूगेश तुम कमाल करने हैं आज यूपना प्रभावित नहीं कर पाया है दस रेड में एक रेड पोइंट इनके पास आया तीन बाजी आउट जो आज और वही दिक्कत है कि कॉर्णर्स के उपर निगाह नहीं रखते और वही से बैक वोल्स हो जाते हैं जिसके अगें से फस जाते हैं और इस गोर डाय बंगलर बोल्स चलंग नो बोनस रिडराव और डिसीजन बोनस प्लीज रिविव बंगलर बोल्स की तरफ से चलेंज आता हुआ कि बोनस नहीं है मीतु का तिक यहीं देखना होगा कि मीतू शर्मा जोब बोनस की मोमें कर रहे है बोनस तो हो गया क्लियरली दिया जाएगा अच्छी तरह से नाइन भीकट हो गई है और दूसरा पैर में उत्तावा दिखा है ओके डिविव अन्सक्सेस्पूल बोनस पोइंट बंगलर तबंग डाली केप्टन यरुज ओर रोमोस रिविव पांच पॉइंट का डिफरेंस हो किया लेकिन तबंग दिल्दी को प्ले- प्लेने से पहले आप कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ा सबक आज दिया है बुल्स पे और यहां रेल्ट टैकल हुआ कापी एडवांस पे पकड़ बना नहीं सके यूगेश यूगेश की बहुत बड़ी गल्टी जरुवत थी नहीं पार संजेदा उनकी बहुत परफेक्ट होती है और कॉंफिडेंट रहते हैं और उसी में एक है मिस्व शर्मा भी जब जब बोनस करते हैं तो फुट्वक्स है तरीके से हमने देखने मिलता है बोनस का बिल्कुल ब एक टीजर बनेगा उसे एक मूवीं के लिए जो डेफिनिटी हमें नजर आएगी और ये है वो पूरी मूवी पीकल सीजिए 10 के अलिमिनेटर सेमी फाइनल और फाइनल 26 28 और एक मार्च को वाशी बॉल स्टेडियम है तरबाद में और यहां पे डिफेंस फिर से वैसे ही ज और अब यह जो फास्ला है छे पॉइंट का बन्यूरू बुल शाहिंगे की इस बार इस डूर डाय किंदर कोई गलती करवाई जा सके डेडर मीतू शर्मा से मीतू शर्मा टाइब किया और रड़सिंग की पकड़ से छूट गए मीतू शर्मा चाहिए काम्यावी मिली चौथा पॉइंट और अब लीड बढ़ती जा रही है दबंग दिल्ली की जीत तकरीबं तै होती जा रही इस मकाबले में यह देखिए सामने आए और वापस निकल गए यहां पर एक पॉइंट दे दिया पॉइंट बिल्कुल लीग दोर में अगर वक्त बचा होता तो हम कहते के साथ पॉइंट से कब के फास्ट ले से हारेंगे तो एक पॉइंट मिलेगा और वो इंपॉइंट होगा लेकिन अब नहीं होगा क्योंकि बोड़ से बाहर हो चुके हैं अब वो एक पॉइंट लेके उनका कुछ भी नफा नुकसान नहीं होने वाला जाते जाते आशुने एक और आखाते दिया तीन या चार गिंती शुरू है सुपर रेड है यह और आशुमलिक बने फिर से रेडिंग के मालेक सूपर रेड यह तीन पॉइंट आशुमलिक के सोला रेड पॉइंट्स आज के दिन में इनफैक्ट से बदलके चार किया गया क्यों नहों आशुमलिक का कारणामा इसी प्रकार से चलता है बिल्कुल यह सूपर रेड पैरों पर पहने आखरी मुकामना था दवंग दिन्दी का जीत के साथ उन्होंने लीग दोर सबाप्त किया है